नीतीश तेजस्वी के रिश्तों को लेकर के और इसके साथ साथ चिराग पासवान और उपेंद्र कुशवाहा ने जो अपनी अपनी पार्टी को लेकर के आशा दिखाई है कि वो आने वाले समय में Bihar को बदलने के लिए भाजपा के साथ संबंध बना सकते हैं, उसके साथ आगे के चुनाव लड़ सकते हैं, इन सबको झटका लगा है। जहां एक तरफ तेजस्वी यादव के साथ आठ महीने पहले नीतीश कुमार आए, लेकिन धीरे धीरे करके ऐसा लग रहा है कि नीतीश कुमार का मन उब गया है। आने वाले 2024 के चुनाव को लेकर के हो या अन्य कई मुद्दे हैं जिसको लेकर चर्चाएं तेज हो गई हैं। जो चर्चाएं ये कही जाती थी, की जाती थी कि नीतीश कुमार अब भाजपा के साथ नहीं जाएंगे और भाजपा ने भी नीतीश कुमार के लिए दरवाजे बंद होने की बात कह दी थी। यहाँ तक कि अमित शाह जब Bihar आए थे तो उन्होंने पटना में एक कार्यक्रम के दौरान ये बात कही थी कि नीतीश कुमार के लिए हमेशा के लिए दरवाज़ा बंद है। तब ललन सिंह ने ये बात कहा था कि हमने उन्हें आवेदन नहीं दिया है। लेकिन इन बातों के साथ साथ कई ऐसी बातें हैं जो कह रही हैं कि नीतीश कुमार 2015 से 17 वाली स्थिति में आ गए हैं। कहा जा रहा है कि जिस तरह से दबाव बढ़ रहा है सीबीआई का, ईडी का और अन्य एजेंसियों का, राष्ट्रीय जनता दल के सुप्रीमो लालू प्रसाद, उनके परिवार के सदस्यों और उनके साथ रहने वाले या उनके विधायक एमएलसी पर, उसको लेकर के कहा जा रहा है कि मामला अटकता हुआ दिख रहा है। नीतीश कुमार खास करके भ्रष्टाचार के मामले को लेकर के हमेशा थोड़ा सा पॉजिटिव रहते हैं। इसी बात को लेकर के पिछली बार 2017 में उन्होंने एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी के पुराने दोस्ती का हवाला देते हुए पाला बदल लिया था। अचानक से सत्ता से बेदखल हो गए थे तेजस्वी यादव। एक बार फिर से नीतीश कुमार जैसा उनका बॉडी लैंग्वेज है वो बता रहा है कि इन सब बातों से वो पूरी तरह से संतुष्ट नहीं है। जो चीज़ें हो रही हैं और जिस तरह से राष्ट्रीय जनता दल एक्ट कर रहा है वो नीतीश कुमार को पसंद नहीं है, क्योंकि सदन में भी उन्होंने इन सब बातों को लेकर के नाराज़गी जाहिर की है। तो वहीं आपको बता दें कि नीतीश कुमार की बातचीत अब फ़ोन पर होने लगी है। नीतीश कुमार ने खुद स्वीकार किया कि अमित शाह ने उन्हें फ़ोन करके बताया था कि Bihar में राज्यपाल बदले जा रहे हैं, जिस पर उनकी स्वीकृति भी मिल गई थी। इसके साथ साथ एक और महत्वपूर्ण बात है कि अक्सर नीतीश कुमार के साथ भारतीय जनता पार्टी के रिश्तों के बीच में दो शख्स आया करते थे, पहले अरुण जेटली और उनके साथ साथ राजनाथ सिंह का बेहतर संबंध रहा है नीतीश कुमार से। और जब जब कोई मामला अटका है भारतीय जनता पार्टी और नीतीश कुमार में, तो राजनाथ सिंह सामने आकर के उस बात को सही कर दिए हैं। पिछली बार 2020 के चुनाव में भी सीट शेयरिंग के समझौते को लेकर के जब बात नहीं बन पा रही थी तो भूपेंद्र यादव को साइड करते हुए भारतीय जनता पार्टी ने राजनाथ सिंह को भेजा था और मामला सेटल हो गया था। इतना ही नहीं, तमिलनाडु वाले मामले पर भी आप देख लीजिए कि किस तरह से राष्ट्रीय जनता दल को छोड़ करके बाकी के सभी दल, और कहा जा रहा है कि जो गैर भाजपाई दल हैं वो सभी तमिलनाडु की घटना पर अफसोस जाहिर कर रहे हैं और सरकार को घेर रहे हैं। वहीं इस मामले पर कटघरे में खड़ा किया जा रहा है भारतीय जनता पार्टी को, तो वहीं नीतीश कुमार इससे बिल्कुल अलग राग अलाप रहे हैं। नीतीश कुमार ने तमिलनाडु सरकार से बात की और बिहारियों को लेकर के उन्होंने अपना पक्ष रखा, कहा कि किसी भी तरह की मारपीट या किसी तरह की घटना नहीं होनी चाहिए, अगर होता है तो ये उचित नहीं है। उन्होंने अपने प्रशासनिक अधिकारियों को वहाँ भेजा भी और इन सारी बातों को लेकर के एक पक्ष जो है वो ये कह रहा है, सरकार में ही नीतीश कुमार के साथी हैं तेजस्वी यादव, जो कह रहे हैं कि कुछ भी नहीं हुआ और जा कर के वहाँ स्टालिन के जन्मदिन पर शामिल होना बहुत सारी कहानी को जन्म दे रहा है। एक तरफ ये बातें हैं तो वहीं बता दें आपको कि लगातार प्रधानमंत्री भी अब नीतीश कुमार को, या ये भी देखा जाए कि 2024 के चुनाव को लेकर के जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी तैयारियां शुरू कर रही हैं, उसमें अकेले नीतीश कुमार ही काफ़ी हैं जो भारतीय जनता पार्टी को एक बार फिर से सत्ता में ला सकते हैं। ऐसी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी का भी जो थिंक टैंक है और जिस तरह से ललन सिंह ने एक सर्वे रिपोर्ट बताई है कि भारतीय जनता पार्टी परेशान है क्योंकि Bihar की जो है वो केंद्र में पहुंचने का, नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनने का रास्ता रोक सकता है। इन सारी बातों को लेकर के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी नीतीश कुमार के जन्मदिन पर उन्हें बधाई दी। लेकिन इन सारी बातों के साथ साथ एक जो सबसे महत्वपूर्ण बात है और जो पांच कारण बताए हमने, उनमें से सबसे बड़ा कारण है कि नीतीश कुमार ने साझा विपक्ष के मुहिम से अपने आप को अलग कर लिया है। जिस तरह से मनीष सिसोदिया को लेकर के सभी विपक्ष के दलों ने भारतीय जनता पार्टी को चिट्ठी लिख करके ये सूचना दी है कि जांच एजेंसियों और स्वायत्त एजेंसियों पर दबाव बना करके इस तरह की कार्रवाई कराई जा रही है जिस पर रोक लगाया जाए। उसमें आठ दलों के हस्ताक्षर हैं, लेकिन नीतीश कुमार उस गुट से बिल्कुल अलग हैं। इस बात को लेकर के भी कहा यह जा रहा है कि नीतीश कुमार ने मन बना लिया है, कभी भी Bihar में कोई बड़ा राजनीतिक परिवर्तन हो सकता है। भीतरखाने में चर्चा ये भी चल रही है और खुद बता रहे हैं कि जदयू के नेता जो खास करके महागठबंधन में नीतीश कुमार के आने के फैसले को लेकर के नाराज चल रहे थे, उनके चेहरे पर कहीं ना कहीं अब बदलाव दिख रहा है, एक संतुष्टि के भाव दिख रहे हैं, जो इशारा कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं Bihar में एक बड़ा राजनीतिक परिवर्तन होने की स्थिति पैदा हो गई है। अब देखना दिलचस्प होगा कि ये बात कितनी सत्य प्रमाणित होती है, क्योंकि चर्चाएं तो भीतर खाने में इसी बात की चल रही है।
क्या होगा इस पर हमारी नज़र बनी हुई है, आपकी नज़र Bharat Live पे होनी चाहिए। होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।